इस समय दुनिया भर में cricket नहीं हो रहा और दुनिया भर की जितनी भी cricket टीमें हैं या उनके जो cricket Board हैं वो नज़रें गड़ाए हुए हैं ICC पर और ख़ासकर ICC की इवेंट पर। और ICC की इवेंट होने वाली है T Twenty World Cup, जो अभी जिस पर अनिश्चितता के बादल बादल छाए हुए हैं। कब होगी ये अभी तक बहुत निश्चित नहीं है। कुछ कह रहे हैं कि इस बार होगी और कुछ कह रहे हैं जो दूसरा प्रपोजल जो ICC की मीटिंग में रखा गया था वो फरवरी मार्च का था और तीसरा और अंतिम प्रपोजल था अगले साल इसे आयोजित करने का, उससे अगले साल यानी 2022 में इसे आयोजित करने का भी एक प्रपोजल है। तो इससे ICC की इससे संबंधित जितने भी संबंधित बोर्ड हैं वो बहुत ही परेशान है। लेकिन वहीं BCCI की स्थिति बिल्कुल अलग है। जी हाँ, BCCI को T20World Cup से जितनी आमदनी होगी पूरे वर्ल्ड कप से, T20World Cup से, उतना तो बायलैटरल सीरीज के दो मैचों से भी वो ज़्यादा कमा लेगी। यानी दो जो ICC के आईसी जो बायलैटरल सीरीज के जो दो मैच होंगे भारत में होने वाले या भारत के बाहर भी इवन, उसमें भी जो भारत को आमदनी होगी दो मैचों से, वो T20World Cup से जो उसको हिस्सेदारी मिलेगी उससे वो ज़्यादा राशि होगी। तो इससे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं BCCI के रुतबे का। और इसी वजह से BCCI ने प्रपोजल भी दिया ICC को कि वो संबंधित देशों की आर्थिक स्थिति को सुधारने का जो है बीड़ा भी उठा सकती है अगर ICC इस बारे में सहयोग करे तो। इसके लिए ज़रूरी होगा कि अलग-अलग देशों के साथ अगर भारत की सीरीज़ होती है, और यहाँ हम आपको ये भी एक ध्यान दिला दें आपको इस बात पे की ओर भी कि जितने भी बायलैटरल सीरीज़ में कमाई होती है दो टीमों की, उसमें अगर भारत इन्वॉल्व हो जाता है तो वो कमाई कई गुना बढ़ जाती है इन टीमों की। यानी फ़र्ज़ कीजिए इंडिया की टीम अगर श्रीलंका गई या वेस्ट इंडीज़ गई, एक तरफ वेस्ट इंडीज़ और श्रीलंका की सीरीज़ हो रही है, तो वेस्ट इंडीज़ श्रीलंका की सीरीज़ में उसको वो आमदनी नहीं होगी जितनी श्रीलंका भारत की सीरीज़ में होगी या वेस्ट इंडीज़ भारत की सीरीज़ में होगी। यानी हमारे इन्वॉल्वमेंट से उनकी कई गुना राशि बढ़ जाती है। तो ये है एक बहुत ही मज़ेदार पहलू और इसी वजह से आप देखेंगे श्रीलंका cricket Board ने भी अभी आईपीएल को लेकर एक प्रपोजल रख दिया भारत के सामने कि अगर वो इसको ऑर्गेनाइज कर दे, क्योंकि वह कोरोना वायरस के बहुत ही कम केसेस हैं, वहाँ स्थिति पर बहुत जल्दी नियंत्रण पाया जा सकता है और वहाँ पर जो आयोजन फीस है वो उसी से ही कमाई करना चाह रहा है कि उसके भी चार पैसे बन जाएं। वेस्ट इंडीज़ बोर्ड अपने तरीके से कोशिश कर रहा है, Asia Cup का PCB जो है Pakistan Cricket Board, वो बड़ी बेसब्री से इंतजार कर रहा है कि उसके कहीं कुछ पैसे बन जाएं, क्योंकि PCB पाकिस्तान का भारत से खेलना मौजूदा हालात में तो संभव नहीं लग रहा टेस्ट सीरीज़ का। अगर वो सीरीज़ नहीं आयोजित नहीं होती है तो उसकी उम्मीदें जो कुछ हैं वो Asia Cup पर टिकी हुई हैं। तो इस तरह से कुल मिलाकर ये कहना ठीक होगा कि जितने अभी आईपीएल हो या तमाम बायलैटरल सीरीज़ हो, उससे उसमें जो दूसरे देश के बोर्ड हैं उनको भी लाभ होता है। अब आप कहेंगे कि भाई आईपीएल से दूसरे देश के देशों को कैसे लाभ होगा? जी हाँ, मैं बताता हूँ उसका एक तरीका कि जिस तरह से आईपीएल में तमाम दुनिया भर के देशों के खिलाड़ी भाग लेते हैं, जितने में उनकी उन्हें खरीदा जाता है किसी फ्रेंचाइजी ओनर द्वारा, जितनी उनकी बोली लगती है उसका 20 परसेंट जो है संबंधित cricket Board को जाता है। अब आप आईपीएल का उदाहरण देखेंगे तो इसमें जिस तरह से 250 खिलाड़ी खिलाड़ियों की बोली लगी है तकरीबन, उसका 250 करोड़ की बोली लगी है विदेशी खिलाड़ियों की, ओवरसीज़ प्लेयर्स की। उन 250 का मतलब हो गया कि करीब करीब उसका जो पांचवा हिस्सा है, 20 परसेंट जो है राशि, वो जाएगी संबंधित cricket Board को। तो ये एक अलग से पहलू है, एक अलग से आ, आ, कुछ कमाई का एक ज़रिया है। 240 करोड़ है, 250 करोड़ के आसपास का, और उसमें से 48 करोड़ संबंधित क्रिकेट बोर्डों को जाएगा। तो ये एक अलग से आमदनी हो जाती है आईपीएल के ज़रिए तमाम क्रिकेट बोर्डों की। अगर हम BCCI की ओवरऑल इनकम देखें तो आईपीएल से उसकी कमाई होती है 2500 करोड़ रुपया। जी हाँ, 2500 करोड़ रुपए तो खाली इंडियन प्रीमियर लीग से कमा लेती है BCCI. और उसके अलावा 950 करोड़ की उसकी आमदनी होती है बायलैटरल सीरीज से। वो भी अपने आप में एक बहुत बड़ा अमाउंट है जो दुनिया में किसी भी टीम का कोई इतनी राशि हासिल नहीं होती। इसी तरह से ICC से जो उसका शेयर मिलता है, हिस्सा मिलता है, वो भी तकरीबन 380 करोड़ रुपए का है। टोटल हुआ 3830 करोड़, यानी तकरीबन 4000 करोड़ BCCI को आमदनी होती है। अगर हम एफटीपी के सर्कल की बात करें, आठ साल में किसकी कितनी कमाई होती है, तो उसमें भी BCCI सबसे ऊपर है और BCCI को तकरीबन 31 अरब रुपए की राशि मिलती है ICC से आठ साल के लिए। जी हाँ, आठ साल में इकतीस अरब की राशि हासिल होती है, यानी 405 मिलियन डॉलर की राशि। ECB, England and Wales cricket board जो है, उसको साढ़े दस अरब रुपए की आमदनी होती है, यानी एक सौ उनतालीस मिलियन डॉलर आठ साल के लिए। इसी तरह Cricket Australia हो, चाहे Cricket South Africa हो, चाहे PCB हो, न्यूजीलैंड cricket Board हो, श्रीलंका cricket Board हो, यानी क्रिकेट श्रीलंका हो, वेस्ट इंडीज cricket Board हो, या Bangladesh Cricket Board ही क्यों ना हो, इनको एक सौ अट्ठाईस मिलियन डॉलर मिलते हैं आठ साल में, यानी पौने दस अरब रुपए की आमदनी होती है ICC से। यानी इनको बायलैटरल सीरीज की तुलना में कहीं ज़्यादा आमदनी हो जाती है इन्हीं सब पहलुओं से, यानी ICC की ओर से आमदनी होती है। इसीलिए सारे cricket Board जो हैं ICC का मुंह ताक रहे हैं और BCCI को ICC की ज़रूरत नहीं है। सच ये, सच तो ये है कि ICC को आज BCCI की ज़रूरत है। अगर ICC थोड़ा सा अपना नाक नीचा करे, BCCI से फरियाद करे या BCCI से डिमांड करे, तो BCCI संबंधित जितने भी टेस्ट प्लेइंग कंट्रीज़ हैं उनकी आर्थिक स्थिति को सुधारने का बीड़ा उठा सकता है। इतनी ताकत है BCCI में और भारतीय क्रिकेट टीम में, क्योंकि जो डिमांड है, पब्लिक डिमांड है, वो बहुत ज़्यादा है और प्रसारण प्रसारण जो अधिकार हैं उससे जितनी आमदनी भारत को होती है उतनी आमदनी किसी और देशों के cricket Board को नहीं होती। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें और कमेंट बॉक्स में जाकर कमेंट ज़रूर लिखें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी करें।